Hello friends, welcome to online study point. दोस्तों, इस वीडियो में आपके लिए पर्यावरण से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट 50 क्वेश्चन लेकर आया हूँ। बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन दोस्तों, बार बार पूछे जाते हैं। और जहाँ तक देखा जाए तो पिछले 10 वर्षों में ये क्वेश्चन 3 से 4 बार रिपीट हुए हैं हर एग्जाम में। काफ़ी सेलेक्टेड ये कलेक्शन है मेरा। तो आप इस वीडियो को पूरा बहुत ध्यान से देखिएगा दोस्तों। यदि आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो हर एग्जाम में पर्यावरण से रिलेटेड क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है। उसके साथ साथ UPTET और CTET, उसके अलावा MP में जो अभी संविदा एग्जाम होने वाले वर्ग 1 2, teachers exam, PSC exam, police exam, सभी की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण ये क्वेश्चन रहेंगे। काफ़ी सेलेक्टेड है, आप वीडियो को अंत तक देखिएगा, आपको खुद ही पता चल जाएगा। इन क्वेश्चन को आप बिल्कुल रट लीजिए, आने वाले एग्जाम्स में आपके लिए ज़रूर बेनिफिशियल, हेल्पफुल जरूर साबित होने वाला है। ठीक है दोस्तों, और इसके अलावा मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूं, तो आप Unacademy का लर्निंग ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए और उसमें online study point सर्च करके आप हमें फॉलो कर सकते हैं। और मैं अपने Unacademy प्रोफाइल की लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दी हूँ, तो उस लिंक पर भी डायरेक्ट क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं आप हमें। और वहाँ पे करंट अफेयर्स की वीडियोस बना उसको आप बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। और दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल को Subscribe जरूर कर लें, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि आपको इसी तरह की डेली वीडियोज़ मिलती रहे। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ एक लाइक जरूर करिएगा, इस वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ। चलिए स्टार्ट करते हैं। वीडियो इग्नोर न करते हुए अंत तक जरूर देखना। पहला क्वेश्चन है, भारत में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब पारित किया गया? दोस्तों, भारत में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम पारित किया गया था 1986 में, 1986 में। ठीक है, ये क्वेश्चन हर एग्जाम में, जैसे पीएससी हो गया, शिक्षक एग्जाम हो गया, टीचर्स एग्जाम, ये क्वेश्चन कई बार रिपीट हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व पर्यावरण दिवस वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 5 जून को। विश्व पर्यावरण दिवस 5 जून को मनाया जाता है। अगला देख लेते हैं, भारत में सर्वप्रथम जैव विविधता अधिनियम कब पारित किया गया? ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। भारत में सर्वप्रथम जैव विविधता अधिनियम पारित किया गया 2002 में। ठीक है, नेक्स्ट है दोस्तों, जैव विविधता यानी बायोडाइवर्सिटी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग कब और किसने किया था? ये किया था वाल्टर जी रोसेन ने 1986 में। ठीक है, जैव विविधता यानी बायोडाइवर्सिटी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग कब और किसने किया था? वाल्टर जी रोसेन ने 1986 में। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय जैव विविधता प्राधिकरण का मुख्यालय भारत में कहाँ स्थित है? तो यह है चेन्नई में। कहाँ पे? राष्ट्रीय जैव विविधता प्राधिकरण का मुख्यालय भारत में कहाँ स्थित है दोस्तों? चेन्नई में है। दोस्तों, मैं आपको फिर से बता दूं, इस ये जितने भी क्वेश्चन मैं आपके लिए कलेक्ट किया हूँ, संग्रह किया हूँ, एक एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में रिपीट हुए हैं, इसलिए आप इस वीडियो को अंत तक देखना। आपके पर्यावरण में जितने भी क्वेश्चन है लगभग इसमें 5 से 6 क्वेश्चन आपके 5 से 6 मार्क्स कवर हो जाएंगे। रेड डाटा बुक क्या है? तो यह विलुप्त होने की कगार पर खड़ी संकटाग्रस्त पौधों और पशुओं की सूची। ठीक है, रेड डाटा बुक क्या है? विलुप्त होने कगार पर खड़ी संकटाग्रस्त पौधों और पशुओं की सूची है रेड डाटा बुक। अब देख लेते हैं रेड डाटा बुक किस अंतर्राष्ट्रीय संगठन द्वारा निकाला जाता है? तो निकाला जाता है IUCN। तो इसका फुल फॉर्म भी आपको याद रखना, international union for कंजर्वेशन ऑफ नेचर के द्वारा, ठीक है। रेड डाटा बुक किस अंतर्राष्ट्रीय संगठन के द्वारा निकाली जाती है? आई यू सी एन, इसका फुल फॉर्म भी याद रखिएगा, international union for conservation of nature. अगला क्वेश्चन है, आई यू सी एन यानी international union for conservation of nature का मुख्यालय हेडक्वार्टर कहाँ है? ये भी इंपॉर्टेंट है, ग्लैंड स्विट्जरलैंड में, ठीक है, इसका हेडक्वार्टर है ग्लैंड स्विट्जरलैंड में। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं, रेड डाटा बुक को पहली बार कब प्रदर्शित किया गया था? रेड डाटा बुक को पहली बार प्रदर्शित किया गया दोस्तों 1966 में, ठीक है, 1966 में रेड डाटा बुक को पहली बार 1966 में प्रदर्शित किया गया था। दोस्तों इस वीडियो की पीडीएफ फाइल के लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उस लिंक पर क्लिक करके आप ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम यदि आपके पास नहीं है, प्ले स्टोर से आप टेलीग्राम सर्च करके उस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए और हमारे लिंक पर क्लिक करके ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पे भी आपको बहुत सारे नोट्स मैं शेयर करता हूँ, इसका पीडीएफ वहीं से मिल जाएगा। रेड डाटा बुक में संकटाग्रस्त जीवों को किस रंग में दर्शाया जाता है? तो ये पिंक में दर्शाया जाता है, ठीक है। रेड डाटा बुक में संकटापन्न जीवों को किस रंग से दर्शाया जाता है? पिंक में, ठीक है, पिंक में। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, संयुक्त राष्ट्र द्वारा कौन से दशक को जैव विविधता दशक घोषित किया गया है? 2011 से 2020, ठीक है। संयुक्त राष्ट्र द्वारा कौन से दशक को जैव विविधता दशक घोषित किया गया? 2011 से 20 को। अगला क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है दोस्तों, रामसर संधि किससे संबंधित है? आर्द्र भूमियों संरक्षण और संवर्धन से, ठीक है। रामसर संधि किससे संबंधित है? आर्द्र भूमियों के संरक्षण और संवर्धन से संबंधित। अगला क्वेश्चन है, विश्व आर्द्र दिवस कब मनाया जाता है? 2 फरवरी को, ठीक है। विश्व आर्द्र दिवस कब मनाया जाता है? 2 फरवरी को। वर्ल्ड वाटर डे, विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? 22 मार्च को। बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये, कई बार रिपीट हो चुका है सभी प्रतियोगी परीक्षाओं में। विश्व जल दिवस 22 मार्च को। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, विश्व पृथ्वी दिवस, विश्व वर्ल्ड अर्थ डे 22 अप्रैल को, ठीक है। 22 मार्च 22 अप्रैल में आपको कंफ्यूज नहीं होना। विश्व जल दिवस 22 मार्च, विश्व पृथ्वी दिवस 22 अप्रैल, ठीक है। चलिए इसकी पीडीएफ लेने के बाद आप इसको रिवीजन जरूर करिएगा तो आपको चीज़ें याद हो जाएंगी, एक बार में नहीं याद होगा, रिवीजन करना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन है, विश्व जैव विविधता संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? 22 मई को, ठीक है। विश्व जैव विविधता संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है दोस्तों? 22 मई को मनाया जाता है प्रतिवर्ष। अगला देख लेते हैं पर्यावरण दिवस, ये तो सिंपल है लेकिन कई बार पूछा जाता है, 5 जून को मनाया जाता है। फिर है दोस्तों पर्यावरण संरक्षण दिवस, वर्ल्ड विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? 26 नवंबर को, ठीक है। ओजोन दिवस, ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? 16 सितंबर को। ये दिवस से रिलेटेड जितने मैं आपको ये बता रहा हूँ ये बहुत महत्वपूर्ण है दोस्तों, ठीक है, इसको याद रखना। विश्व ओजोन दिवस 16 सितंबर को। विश्व प्रवासी पक्षी दिवस 8 मई को, ठीक है, 8 मई को विश्व प्रवासी पक्षी दिवस मनाया जाता है। अगला दोस्तों विश्व वन्य प्राणी दिवस कब मनाया जाता है? 6 अक्टूबर को। विश्व वन्य प्राणी दिवस 6 अक्टूबर को। भारत में विश्व की कितनी प्रतिशत जैव विविधता है? 7 से 8%। अगला क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है, राष्ट्रीय प्रवाल भित्ति अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है?
राष्ट्रीय प्रवाल भित्ति अनुसंधान केंद्र स्थित है पोर्ट ब्लेयर में, ठीक है, पोर्ट ब्लेयर में। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय टाइगर दिवस, अंतर्राष्ट्रीय टाइगर दिवस कब मनाया जाता है? उनतीस जुलाई को, ट्वेंटी नाइन जुलाई को। इकोलॉजी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? अर्नेस्ट हैकले ने, ठीक है। इकोलॉजी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया दोस्तों? अर्नेस्ट हैकले ने। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, इकोसिस्टम शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? एजी टांसले ने, ठीक है, एजी टांसले ने। इकोसिस्टम शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? एजी टांसले ने। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे अगर तो प्लीज़ लाइक जरूर कर दिया करें, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है, उत्साहवर्धन बढ़ता है, हौसला बढ़ता है कि आपको ये वीडियो पसंद आ रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बायोस्फीयर रिजर्व शब्द सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया? एडवर्ड सुएट सुएट्स ने, ठीक है। बायोस्फीयर रिजर्व शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? एडवर्ड सुएट्स ने। अगला क्वेश्चन, भारत में प्रोजेक्ट टाइगर कब शुरू किया गया? 1973 में। ये दोस्तों वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, इसको आपको याद रखना है। भारत में प्रोजेक्ट टाइगर कब शुरू किया गया था? 1973 में। भारत का राष्ट्रीय जैविक उद्यान संस्थान कहाँ है? ऐसे दोस्तों न्यू दिल्ली में, नई दिल्ली में भारत का राष्ट्रीय जैविक उद्यान संस्थान। भारत का सर्वप्रथम राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान दोस्तों उत्तराखंड में 1921 में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, राजीव गांधी नेशनल पार्क कहाँ अवस्थित है? कर्नाटक में, ठीक है। राजीव गांधी नेशनल पार्क कर्नाटक में स्थित है। फिर है नागरहोल राष्ट्रीय पार्क कर्नाटक को अन्य किस नाम से जाना जाता है? राजीव गांधी नेशनल पार्क, ठीक है। ये जो मैंने ऊपर बताया क्वेश्चन उसी का सेम है। इसको नागरहोल राष्ट्रीय पार्क को अन्य नाम से भी जाना जाता है, राजीव गांधी नेशनल पार्क। केरल में स्थित पेरियार अभ्यारण्य किस लिए प्रसिद्ध है? जंगली हाथियों के लिए, ठीक है। ये स्थित है केरल में जो पेरियार अभ्यारण्य सेंचुरी है, जंगली हाथियों के लिए फेमस है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, यूनेस्को द्वारा मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम यानी एम ए बी क्या है, इसकी शुरुआत कब हुई थी? यूनेस्को का मैन एंड बायोस्फीयर कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य लोगों एवं उनके पर्यावरण को मध्य संबंधों में सुधार, इसकी शुरुआत हुई थी 1971 में, ठीक है। नेक्स्ट है दोस्तों, ग्रेट हिमालय राष्ट्रीय पार्क, ग्रेट हिमालय राष्ट्रीय पार्क जिसे यूनेस्को ने विश्व धरोहर स्थल घोषित किया है, कहाँ अवस्थित है? ये स्थित है हिमाचल प्रदेश में, ठीक है। ग्रेट हिमालय नेशनल पार्क जिसे यूनेस्को ने विश्व धरोहर स्थल घोषित किया, कहाँ स्थित है? हिमाचल प्रदेश में। बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, भारत में ताजे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? लोकटक झील भारत में ताजी पानी की सबसे बड़ी झील है जो कि मणिपुर में स्थित है। कहाँ स्थित है ये? मणिपुर में स्थित है, ध्यान रखिएगा। भारत की ताजे पानी की सबसे बड़ी झील है लोकटक झील। अगला है, नंदा देवी जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र किस राज्य में अवस्थित है? उत्तराखंड में, ठीक है। नंदा देवी जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र किस राज्य में स्थित है? उत्तराखंड में। शीत मरुस्थल यानी कोल्ड डिजर्ट जैव मंडलीय आरक्षित क्षेत्र किस राज्य में स्थित है? ये स्थित है हिमाचल प्रदेश में। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारत में हाथी परियोजना एलिफेंट प्रोजेक्ट कब शुरू किया गया था? नाइनटीन नाइनटीन टू में। मैंने आपको टाइगर प्रोजेक्ट बताया था 1973 में, ये दोनों याद रखना है, और हाथी प्रोजेक्ट उन्नीस सौ बानवे में।
जंगली गधों का अभ्यारण्य भारत में कहाँ स्थित है? जंगली गधों का अभ्यारण्य गुजरात राज्य के कच्छ रण में स्थित है। लगभग पाँच हज़ार वर्ग किलोमीटर फैला है भारत का सबसे बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य, जिसकी स्थापना 1972 में की गई थी। एक सींग वाला गेंडा भारत के किस राज्य में पाया जाता है? पश्चिम बंगाल एवं असम। और असम का जो काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान है दोस्तों, वो एक सींग वाला गेंडे के लिए विशेष तरह, विशेष रूप से प्रसिद्ध है। अगला है गिरी के शेरों को रखे जाने तो किस राष्ट्रीय पार्क का अभ्यारण्य का चयन किया गया है? तो श्योपुर जो कि एमपी जिले में पालपुर कोनो नामक वन्यजीव अभ्यारण्य का चयन एशियाई शेरों की पुनर्प्रविष्टि स्थल के लिए शुरू में किया गया है। रोहिला राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? हिमाचल प्रदेश में। अगला क्वेश्चन है, मरुस्थल राष्ट्रीय उद्यान किसके लिए प्रसिद्ध है? राजस्थान में स्थित मरुस्थल राष्ट्रीय उद्यान भारतीय सारंग के लिए फेमस है, ठीक है, भारतीय सारंग के लिए। अगला क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में सर्वाधिक जनसंख्या में सर्वाधिक संख्या वन्यजीव अभ्यारण्य है? मध्य प्रदेश में, ठीक है। कौन सा राज्य साइबेरियन सारस के लिए आदर्श प्राकृतिक निवास है? राजस्थान। अगला क्वेश्चन है, भारत में कौन सा नेशनल पार्क विश्व का एकमात्र फ्लोटिंग नेशनल पार्क है? तो मणिपुर में स्थित केबुल लामजाओ नेशनल पार्क विश्व का एकमात्र फ्लोटिंग नेशनल पार्क है, ठीक है। तो ये थे दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पर्यावरण से रिलेटेड पचास प्रश्न। ये बहुत महत्वपूर्ण है, इसको आप जरूर याद कर लीजिएगा। यदि वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ एक लाइक जरूर करें दोस्तों, इस वीडियो को शेयर कर दें सभी दोस्तों के साथ अपने व्हाट्सएप फेसबुक ग्रुप में। इस वीडियो को चैनल को Subscribe जरूर कर लें, साथ ही बेल आइकन पर ताकि आपको इसी तरह डेली वीडियोस मिलती रहे। पीडीएफ फाइल के लिए टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लें। आप हमें Instagram में फॉलो कर सकते हैं online Study Point search करके, साथ ही फेसबुक पर लाइक कर लीजिए, Online Study Point के नाम से आईडी है, वहाँ पर भी नोट शेयर करता हूँ, ठीक है दोस्तों। प्लीज़ लाइक जरूर करके जाइएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ दोस्तों, तब तक के लिए आपको आगामी एग्जाम के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। Thanks a lot for watching. जय हिंद, जय भारत।